नमस्कार आम तोर पर हमारे देश में ये परंपरा रही है कि बजेट के बात बजेट के संदर्ब में सौंसद में चर्चा होती है और ये जरूरी भी है उप्योगी भी है लेकिन हमारी सरकार बजेट पर चर्चा को एक कदम आगे लेकर गई है बीते कुछ वर्षों से हमारी सरकार ने बजेट बनाने से पहले भी और बजेट के बाद भी सभी स्टेक्फोल्डर से गहन मंतन की नई परंपरा शुरू की है ये इंप्लिमेंटेशन के लिहाद से टाइम बाउंड डिलिवरी के लिहाद से बहुत ही महत्वपूर है इससे टैक्सपेर्स मनी की पाई पाई का सही इस्तेमाल भी सुनिश्चित होता है बीते कुछ दिनों में मैं अलग-अलग फिल्ड के एक्सपर्ट से बात कर चुका हूँ आज रीचिंग दे लास्ट माईल जो मात्मा गांदी कहते थे न कि आपकी नेतियां आपकी योजनाएं आखरी छोर पर बैटे हुए व्यक्ति तक कितनी जल्दी पहुंचती हैं कैसे पहुंचती हैं ये बहुत महतोपूर है और इसलिए आज सभी स्टेकोंडर्स के साथ इसी विशय पर व्यापक चर्चा जरूरी बनी है कि बजेट में लोग कल्याण के इतने काम होते हैं इतना बजेट होता है हम उसको लाभार्ति तक पूरी ट्रांसफरेंसी कैसे पहुंचा सकते हैं साथियों हमारे देश में एक पुरानी अवधाना रही है कि लोगों का कल्याण और देश का विकास सिर्फ धन से ही होता है ऐसा नहीं है देश और देश वाच्चों के विकास के लिए धन तो जरूरी है लेकिन धन के साथ ही मन भी चाहिए सरकारी कारियों और सरकारी योजनाओं की सफलता की सबसे अनिवार्य शर्थ है गुड गवर्ननस सूशासन संवेदन सिल्शासन जन सामान्यको समर्पित शासन जब सरकार के काम मेजरेबल होते हैं उसकी निरंतर मोनिटरिंग होती है तो बहुत स्वाभाविक है कि आप समय सिमा में निर्धारित किये हो गए लक्षों को प्राप्त कर सकते हैं डिजायर डिजल मिल सकते हैं इसलिए गुड गवर्ननस पर हम जितना जोर देंगे उतना ही रिचिंग द लास्ट माइल का हमारा लक्ष आसानी से पूरा होगा अप याद करिए हमारे देश में पहले दूर दराज के खेत्रों तक वैक्सिन पहुंचने में कई कई दसंग लग जाते थे देश वैक्सिनेशन कबरत के मामले में बहुत पीछे था देश के करोणों बच्चों को खासकर गावों और ट्राबल बिल्ट में रहने बाले बच्चों को करते हैं, तो भारत में वैक्सिनेशन कवरेज को शत्त प्रतीशत करने में कई दसक और बित जाते हैं, हमने नई एप्रोच के साथ काम शुरू किया, मिशन इंद्रदर्जु शुरू किया और पूरे देश में वैक्सिनेशन की व्यवस्ता को सुधारा। जब कोरोना वैस्विक हमारी आई, तो इस नई व्यवस्ता, नए शिस्टिम का लाग हमें दूर सुधूर वैक्सिन पहुंचाने में मिला। और मैं मानता हूँ, गुड गवनन्स का इसमें बहुत बड़ा रोल है, उसकी बहुत बड़ी ताकत है, जिसने लास्ट माइल डिलेवरी को संभव बनाया। साथियों, रीचिंग द लास्ट माइल की अप्रोच और सेचुरेशन की नीती, एक दूसरे की पूरक है, एक समय था, जब गरीब मुल्स विधाओं के लिए सरकार के पास चक्र लगाता रहता था, किसी बिचोलिय की तलास में रहता था, जिसके कारण करप्शन भी भरता थ और लोगों के अधिकारों का हनन भी होता था, अब सरकार गरीब के दरवाजे पर जाकर उसे सुविधाय दे रही है, जिस दिन हम ठान लेंगे, हर मुल्भूत सविधा, हर शेत्र में, हर नागरिक तक बिना भेदभाव के पहुँचा कर ही रहेंगे, तो देखिएगा कितना बड़ा परिवर्तन स्थानिय स्थर पर, ग्रास्रूट लेवल पर हमारी कारिशन स्कूति में बढ़लावने जर आएगा, सैचुरेशन की नीती के पीछे यही भावना है, जब हमारा लक्ष हर एक के पास पहुचने का होगा, हर हित धारक के पास पहुचने का होगा, तो फिर किसी के साथ भेदभाव की, ब्रस्टा अचार की, भाई बती जेवाद की, कोई गुंजाईश ही नहीं रह जाएगी, और तभी रिचिंग द लास माईल का लक्ष भी आप पूरा कर पाएंगे, आप देखिए, आज पहली बार देश में, पी-म स्वनीधी योजना के माध्यम से, स्ट्रीट वेंडर्स को फॉर्मल बैंकिंग से जोड़ा गया है, बन्जारा, गुमन्तू, अर्द गुमन्तू वर्ग के लिए वैलफेर बौर्ड बना है, गावों में बने पांच लाग से जादा कॉमन सर्विस सेंटर्स, सरकार की सेवाओं को गावों तक ले गए हैं, मैंने कल ही मन की बात में विस्तार से बताया है कि कैसे देश में टैली मेडिसिन के दस करोड केसिस पूरे हुए हैं, ये भी स्वास्थ को लेकर रीचिंग दलास माइल की भावना का ही प्रतिवीर है, साथियों भारट में जो अदिवासिक शेत्र हैं, ग्रामिन शेत्र हैं, यहां आखरी चौर तक रीचिंग दलास माइल के मंत्र को ले जाने की जरुफ है, इस साल के बजेट में भी इस पर विशेस ध्यान दिया गया है रिचिंग दे लास माइल के लक्ष को पूरा करने के लिए ही जल जीवन मिशन के लिए हजारों करोड रुपिये का प्रावधान बजेट में किया गया है साल 2019 तब हमारे देश के ग्रामिन अलाकों में सिर्फ तीन करोड घरों में ही नल से जल जाता था अब इनकी संख्या बढ़कर ग्यारा करोड से ज़्यादा हो चुकी है और इतने कम समय में हुई है सिर्फ एक साल के भीतर ही देश में लखवक साथ हजार अमरुद सरोवर का काम शुरू हुआ है और मुझे जो जानकारी बताई गई है अब तक करीब करीब तीस हजार से अधीक अमरुद सरोवर बन भी चुके है कि अभ्यान दूर सुदूर में रहने वाले उस भारतिये का जीवन तर सुधार रहे हैं जो दसकों से ऐसी व्यवस्ताओं का इंतजार करता था लेकिन साथियों हमें यहां रुकना मंजूर नहीं है हमें और आगे जाना है आखरी व्यक्ति तक जल्दी से जल्दी पहुँचना है हमें एक मेकेनिजम क्रेट करना होगा ताकि पानी के नए कनेक्शन में हम वाटर कंजम्शन का पैटर्न देख सकें हमें इस बात की भी समक्षा करनी है कि पानी समीति को और ससक्त करने के लिए क्या किया जा सकता है गर्मी का मौसम ही आ गया है जल्द सवरक्षन के लिए अभी से हम पानी समीतियों का क्या इस्तेमाल कर सकते हैं ये भी हमें सोच रहा है बारिस के पहले ही कैज दरेन मूवमेंट के लिए लोक शिक्षन हो जाए लोकों के सक्रियता हो जाए जैसा ही पानी आये काम शुरू हो जाए साथियों इस वर्स के बजेट में हमने गरीबों के घर के लिए करीब करीब 80,000 करोड रुपे रखे हैं हमें हाउसिंग फर ओल की मुहिम को तीजी से आगे बढ़ाना होगा हाउसिंग को टेक्नोलोजी से कैसे जोड़े कम खर्च में जादा टिकाव और मजबूत घर कैसे बने ग्रीन एनर्जी जैसे सोलर पावर का फाइदा कैसे हो ग्रूप हाउसिंग के नए मोडल गाव और शहरों में भी स्विकारिय हो यह कैसे हो सकता है इस पर ठोच चर्चा की जरूत है आपके अनुभव का निचोड उसमें निकलना चाहिए साथियों हमारे देश के ट्राइबल समाज के विशाल पोटेंशल को टैप करने के लिए पहली बार देश में इतने बड़े स्थर पर काम हो रहा है इस बार के बजेट में भी ट्राइबल डवलप्मेंट को प्रमुकता दी गई है एक लव्य मोडल रसिदेंशल स्कूलों में शिक्षकों और स्टाप की भरती का बहुत बड़ा प्रावधान किया गया है एक लव्य मोडल स्कूलों में हमें ये भी देखना होगा कि विद्यार्थियों का फिडवे क्या है शिक्षकों का फिडवे क्या है इन स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों को देश के बड़े शहरों में एक्स्पोजर कैसे मिले इन में अटल टिंकरिंग लैब जाता जय जाता कैसे बने इस दिशा में भी हमें सोचना होगा अब कल्पना कर सकते हैं कि अगर हम इन स्कूलों में अभी से स्टार्ट अप्स के लिए डिजिटल मार्केटिंग के लिए वर्क्शाप शुरू करवाएं तो इसका कितना बड़ा लाभ हमारे आदिवासी समाश को होगा जब ये बच्चे एक लव्य मोडल स्कूलों से बढ़कर निकलेंगे तो उन्हें पहले से पता होगा कि अपने क्षेत्र के ट्राइवेल प्रोड़क्ट को उन्हें कैसे प्रमोट करना है कैसे ओनलाइन उनकी ब्रांडिंग करनी है साथियों पहली बार आदिवासियों में भी जो सबसे बंचित है उनके लिए एक विशेश्ट मिशन हम शुरू कर रहे है देश के 200 से अधिक जीलों में 22,000 से अधिक गावों में ट्राइबल साथियों तर रहे हमें तेजी से सुविधाय पहुचानी है वैसा ही हमारे लगुमती समाज में खास करके मुसल्मान समाज में पस्पन्दा समाज है बहां तक लाप कैसे पहुचे जो आज भी आज हदिक इतने साल के बाद भी बहुत पीछे रह गए है इस बजेट में सिकल सेल से पूरी तरह से मुक्ति का लक्ष भी रखा गया है इसके लिए होल अब दो नेशन एप्रोच की ज़रूरत है इसलिए हेल्थ से जुड़े हर स्टेक्वोल्डर्स को तेजी से काम करना होगा साथ को एस्पिरेशनल डिस्टिक्ट प्रोग्रेम रीची इन द लास माहिल के लिहाज से एक सक्सेस मोडल बनकर उभरा है इसी एप्रोच पर अब देश के पान सो ब्लॉक्स में एस्पिरेशनल ब्लॉक कारिकम शुरू किया जा रहा है एस्पिरेशनल ब्लॉक्ट प्रोग्रेम के लिए हमें कमपेरेटिव पैरामिटर्स को ध्यान में रखते हुए वैसे ही काम करना है जैसे हमने एस्पिरेशनल डिस्टिक्ट के लिए काम किया है हमें हर ब्लॉक में भी एक दूसरे के लिए प्रतिस्परधा का माहोल बना रहा है साथियों मुझे विश्वास है कि इस वेबिनार से लास माइल डिलिवरी से जुड़े नए विचार नए सुझाव इस मंथन मैं से वो अमरत निकलेगा जो हमारे दूर दराज के खेत्रों में आखरी छोर पर बैटे हुए हमारे भाई बेन है उनके जीवन में बडलाव लाने के लिए आपके सुझाव बहुत काम आएंगे हमें आगे के लिए सोचना है हमें इंप्लिमेंटेशन पर बल देना है हमें टेक्नोलोजी का सरवाधिक उप्योग करते हुए ट्रांसपरंसी को सुनिश्चित करना है हित धारक सही हो उसको मिलने की व्यवस्ता उसके काम आने वाली हो और समय सिमा में मिले ताकि जल्दी से जल्दी वो एक नए विश्वास के साथ खुद गरीबी के खिलाब लडाई लड़ने के लिए हमारा एक सैनिक बन जाएगा हमारे गरीबों की फोच गरीबी को परास करने के लिए ताकतवर बननी चाहिए हमें गरीबों की ऐशी सक्ति बढ़ानी है ताकि हमारा गरीबी गरीबी को परास करें हर गरीब ये संकल्प लेने सुरू करें कि अब मुझे गरीब नहीं रहना है मुझे मेरे परिवार को गरीबी से बहार निकालना है सरकार मेरा हाथ पकड़ रही है मैं चल पड़ूँगा ये वातावन हमें पैदा करना है और इसके लिए मुझे आप जैसे सभी स्टेक होडर्स के सक्रिय सहयोग के पेशा है मुझे विश्वास है आज का एक वेबिनार एक प्रकार से सर्वजन हिता है सर्वजन सुखा है एक बहुत बड़े संकल की पूर्ती का कारन बनेगा मेरी तरफ से आप सब को बहुत बहुत शुब कामना है धन्यवाद